अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आप देखिए आपका MPPSC हो गया, प्रीलिम्स की बात हो जाती है, या आप देखिए कि शिक्षक भर्तियां भी होती रहती हैं वर्ग 1 2 3 के लिए, पुलिस कांस्टेबल का होता रहता है, एसआई दरोगा का होता रहता है, जेल प्रहरी, पटवारी, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं आपके। और इन सब के अगर पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोग देखेंगे, और देखने भी चाहिए आपको, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटती रहती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं और उसी आप लोग क्या कह देते हैं, करंट अफेयर्स नाम दे देते हैं। तो अभी तक आपने देखा है कि 2022 में 12 महीने में जो घटनाएं घटी हैं उन एक एक महीने को हम लोग कवर कर चुके हैं। Madhya Pradesh monthly current affairs के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहां जाइए आप लोग और सभी क्लासें आप लोगों को वहां मिल जाएंगी। आज की इस क्लास में हमें जनवरी 2023 में जो मध्य प्रदेश में घटनाएं घटी हैं उनके बार उनका एक ओवरव्यू लेना है और आपकी परीक्षाओं के लिए वहां से कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं उन्हें भी हमें देखना है। मध्य प्रदेश को आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख ही रहे हैं, एक बार भारत की map को भी देख लीजिएगा और देखिए map का सहारा लेकर ही आपको तैयारी करनी है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए ये भारत है, इसमें आप देखें मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा और बीच में होने के कारण इसीलिए आप लोग इसे क्या कहते हैं, हृदय प्रदेश कहते हैं, मध्य प्रदेश कहते हैं। हृदय प्रदेश और मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, देश के पहले प्रधानमंत्री साहब ने। और 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे कि 1 नवंबर को आप लोग क्या बनाते हैं, मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। और पुनर्गठन यानी कि छत्तीसगढ़ इससे अलग हुआ था 1 नवंबर सन 2000 में। अब आप देखें उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है, राजस्थान से, गुजरात से, महाराष्ट्र से और छत्तीसगढ़ से। यहाँ आप देखते हैं कि हिंदी राजभाषा है, राजकीय पशु दूधराज साहेब बुलबुल है, राजकीय पशु बारहसिंगा है, पक्षी आपका दूधराज साहेब बुलबुल हो गया, पशु आपका बारहसिंगा बेडरी प्रजाति का हो गया, वृक्ष बरगद हो गया, पुष्प सफेद लीली हो गया, खेल मलखम्ब हो गया, नाट माछ हो गया, नृत्य राई हो गई, फसल सोयाबीन, और इसलिए सोया प्रदेश के नाम से भी जानते हैं। हीरा प्रदेश, गोल्ड स्टेट, क्या हीरा प्रदेश, कोहिनूर प्रदेश के नाम से आप लोग जानते हैं। और इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो 3,08,245 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कई जगह आप देखेंगे 3,08,252 वर्ग किलोमीटर भी देखने को मिलेगा। यहां अगर हम लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो 230 सीटें हैं और जिसमें से आप देखिए अनुसूचित जाति के लिए 35 सीटें आरक्षित की गई हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए 47 सीटें आरक्षित की गई हैं।
और राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं। लोकसभा की 29 सीटों में से अनुसूचित जाति के लिए 4 सीटें आरक्षित हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए 6 सीटें आरक्षित की गई हैं, ये भी याद रखिएगा। और प्रथम राज्यपाल की बात करें तो डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया थे, प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल साहब थे और प्रथम विधानसभा अध्यक्ष देते हैं तो पंडित कुंजीलाल दुबे थे, तो ये भी आप लोग याद रखिए। पहली महिला राज्यपाल की बात करें तो सूर्य सुश्री सरला गेवाल थी और प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुश्री उमा भारती जी थी, उमा भारती जी, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। ये सब आप लोग मध्य प्रदेश जब सामान्य ज्ञान पढ़ते हैं ना जी एमपी स्पेशल, तब आप लोग कवर भी करते हैं। सबसे उत्तर में आप देखिए मुरैना है, सबसे दक्षिण में बुरहानपुर, सबसे पश्चिम में आप देखते हैं अलीराजपुर और सबसे पूर्व में आपका सिंगरौली आपको देखने को मिलेगा। चलिए तो पहली खबर है, 3 जनवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में 45 सीएम राइज विद्यालयों के लिए 1807 करोड़ रुपए करोड़ संतावन लाख रुपए की स्वीकृति प्रदान किए जाने के साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और देखिए जब मंत्रिपरिषद की कोई बैठक होती है तो आप स्वाभाविक सी बात है, आप जानते हैं कि कुछ तो फैसले लिए जाएंगे, कोई तो कारण रहा होगा ना। और मध्य प्रदेश में आप देखिए सीएम राइज स्कूल के योजना के प्रथम चरण में स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा 275 स्कूल विकसित किए जा रहे हैं और इनमें से 45 स्कूलों के निर्माण के लिए डीपीआर तैयार कर परियोजना परीक्षण समिति के समक्ष प्रस्ताव प्रस्तुत किए गए हैं। विभागीय प्रस्ताव के अनुक्रम में परियोजना परीक्षण समिति की अनुशंसा पर 45 सर्व सुविधा युक्त स्कूलों के निर्माण का निर्णय लिया गया है। और आप देखेंगे कि प्रदेश में 9200 सीएम राइज स्कूलों का निर्माण किया जाना है और इसकी मंत्री परिषद ने सैद्धांतिक स्वीकृति भी जुलाई 2021 में आप देखेंगे जारी की जा चुकी है। और इसमें आप देखिए इसमें से प्रथम चरण में 370 स्कूलों का निर्माण हो रहा है, जिनमें 275 स्कूल शिक्षा विभाग में और शेष आप देखिए 95 स्कूल जनजातीय कार्य विभाग के अंतर्गत निर्मित हो रहे हैं। और पूर्व में मंत्रिपरिषद द्वारा 2660 करोड़ रुपए की लागत के 73 स्कूलों को स्वीकृति दी जा चुकी है। और मंत्रिपरिषद ने चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, रीवा में 433 नई पीजी सीट वृद्धि करने का निर्णय लिया है। और तीन चिकित्सा महाविद्यालय की कुल आप देखें 438 करोड़ 40 लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति दी गई है। और आप देखें चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, रीवा के विभिन्न विभागों में स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम के लिए पीजी सीट्स की वृद्धि होने से प्रदेश को प्रत्येक वर्ष अतिरिक्त संख्या में विषय विशेषज्ञ चिकित्सा चिकित्सक उपलब्ध हो सकेंगे। और मंत्रिपरिषद ने जनजातीय वर्ग के विद्यार्थियों को राष्ट्रीय प्रतियोगी परीक्षाओं की कोचिंग प्रतिष्ठित संस्थानों से संभाग स्तर पर किए जाने के लिए योजना का अनुमोदन और ऑफलाइन कोचिंग को प्रतिवर्ष और ऑनलाइन कोचिंग को पायलट प्रोजेक्ट में आगामी चार वर्षों के संचालन के लिए वित्तीय भार तीस करोड़ चौवन लाख इकहत्तर हजार रुपये का अनुमोदन किया है। और इस योजना में ऑफलाइन कोचिंग के लिए 2022-23 से 23-24 तक दो वर्षीय पाठ्यक्रम अनुसार 1600 विद्यार्थियों को ऑफलाइन कोचिंग से लाभान्वित किया जा सकेगा।
और मुख्यमंत्री घोषणा के अनुसार कक्षा नौवीं और बारहवीं तक की ऑनलाइन कोचिंग के लिए दस विशिष्ट विद्यालयों के पच्चीस विद्यार्थियों के मान से चार वर्षों में कुल आप देखें दो सौ पचास विद्यार्थियों को लाभान्वित किए जाने का लक्ष्य है। और मंत्रिपरिषद द्वारा पंचायत प्रतिनिधियों के निर्वाचन में आम सहमति और निर्विरोध निर्वाचन को प्रोत्साहन करने की योजना को पुनरीक्षित करते हुए अब नई श्रेणियां एवं पुरस्कार राशि निर्धारित की गई है। ऐसी ग्राम पंचायत जिसके सरपंच निर्विरोध निर्वाचित हुए उन्हें पांच लाख रुपए और सरपंच पद के लिए वर्तमान निर्वाचन एवं पिछला निर्वाचन निरंतर निर्विरोध रूप से होने पर सात लाख रुपए। निर्विरोध यानी कि कोई सामने खड़ा ना हो, चुनाव होने की जरूरत ही ना पड़ती हो। ऐसी ग्राम पंचायत जिसके सरपंच और सभी पंच निर्विरोध चुनाए चुन निर्वाचित होते हैं उन्हें सात लाख रुपए। ऐसी ग्राम पंचायत जिनके सरपंच और सभी पंच महिलाएं निर्वाचित होती हैं उन्हें बारह बारह लाख रुपए। पंचायत में सरपंच और पंच के सभी पदों पर महिलाओं का निर्विरोध निर्वाचन होने पर पंद्रह लाख रुपए दिए जाने का निर्णय लिया गया है। और मुख्यमंत्री सात दिसंबर 2022 को सरपंचों के राज्य स्तरीय उन्मुखीकरण और प्रशिक्षण सह सम्मेलन में घोषणा की गई है कि सरपंचों को मानदेय सत्रह सौ पचास से बढ़ाकर बयालीस सौ पचास रुपये प्रति माह किया गया है। और इस संदर्भ में पंचायती राज संचाला संचालनालय ने जारी आदेश का मंत्रिपरिषद द्वारा अनुसमर्थन किया गया है और इसे प्रदेश की तेईस हजार बारह ग्राम पंचायतों के सरपंच दूरभाष और सत्कार भत्ता सहित बयालीस सौ पचास रुपये प्रति माह मानदेय होंगे। और मंत्रिपरिषद ने जनजातीय कार्य विभाग की ग्रेन ग्रेन बैंक योजना के प्रावधान के अनुसार अट्ठाईस सौ छियालीस ग्रेन बैंकों के माध्यम से गरीब असहाय जनजातीय परिवारों को वितरित पंद्रह करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का खाद्यान्न वापस न मिलने पर इसकी लागत पर शासन को हुई हानि राशि पंद्रह करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का अपलेखन किए जाने के निर्णय का अनुमोदन किया है। और आप देखेंगे प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत पूर्व में प्रथम प्रसव वाली पात्र गर्भवती और धात्री माता को पांच हजार रुपये दिए जाने का प्रावधान है था। और मंत्रिपरिषद में ये योजना के नवीन दिशा निर्देशों में प्रथम प्रसव पर पांच हजार रुपये के द्वितीय के साथ द्वितीय प्रसव पर बालिका के जन्म होने पर योजना के बाद हितग्राहियों को छह हजार रुपये दिए जाने की स्वीकृति प्रदान की है। और मिशन शक्ति के समर्थ घटक में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना 2.0 के प्रदेश के सभी जिलों में परिवर्तित दिशा निर्देशों के अनुरूप संचालित करने की स्वीकृति भी दी गई है इसमें। तो इस तरह के कोई भी फैसले होते हैं तो उन्हें देख लिया करिएगा, याद रखा करिएगा। अगली खबर पांच जनवरी 2023 की है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब ने बताया कि प्रदेश में सात जनवरी को भोपाल के सौर स्मारक में सौर स्मारक में रंगारंग कार्यक्रम में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 के मैस्कोट, टॉर्च और एंथम का अनावरण किया जाएगा। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 के पांचवें संस्करण की मेजबानी मध्य प्रदेश कर रहा है। और 30 जनवरी से आप देखें 11 फरवरी तक होने वाले इस भव्य खेल आयोजन में 13 दिन तक आठ अलग अलग शहरों के 23 गेम वेन्यू में 6000 खिलाड़ी अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन करेंगे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण प्रदेश के आठ शहरों, इसमें भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, मंडला, बालाघाट, खरगोन, महेश्वर में होगा। एक गेम साइकिलिंग दिल्ली में भी आयोजित होगा। और पहली बार वाटर स्पोर्ट्स अर्थात कायाकिंग, कैनोइंग, कैनो सलालम और तलवारबाजी आदि प्रतिस्पर्धाएं खेलो इंडिया गेम्स के संस्करण का हिस्सा होंगे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 5.0 में 303 अंतर्राष्ट्रीय और दस सौ नवासी राष्ट्रीय ऑफिशियल्स हिस्सा लेंगे। और खेलो इंडिया के लिए लगभग 2000 वॉलेंटियर वॉलेंटियर अलग अलग गेम वेन्यू में तैनात रहेंगे। चलिए अच्छी बात है, पांचवा संस्करण है। अगली खबर आप देखेंगे 6 जनवरी 2023 की है। इस दिन मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग से मिली जानकारी के अनुसार मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी ने बिजली चोरी को रोकथाम के लिए इनाम घोषित की है। आप लोग बिजली चोरी देखते हैं ना, उसी की। अवैध उपयोग की सूचना देने पर निर्धारित शर्तों के अधीन पारितोषिक देने का प्रावधान है और सूचना आधार राशि वसूल होने पर सफल सूचनाकर्ता को 10% राशि का भुगतान किया जाएगा और इस राशि की अधिकतम सीमा नहीं है। और बिजली के अवैध उपयोग और चोरी के संबंध में मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी द्वारा अपनी कंपनी मुख्यालय और क्षेत्रीय मुख्यालयों के अलावा क्षेत्रीय महाप्रबंधकों को, को भी लिखित अथवा दूरभाष पर सूचना दी जा सकती है और सूचनाकर्ता की जानकारी गोपनीय रखने की जिम्मेदारी संबंधित अधिकारी की रहेगी और कंपनी के अधिकारी कर्मचारी को सूचनाकर्ता नहीं माना जाएगा और सूचनाकर्ता को प्रोत्साहन राशि का भुगतान कंपनी मुख्यालय से किया जाएगा। प्रोत्साहन राशि सीधे सूचनाकर्ता के बैंक खाते में जमा की जाएगी और प्रकरण बनाने और राशि वसूल करने वाले विभागीय अधिकारियों और कर्मचारियों को भी ढाई प्रतिशत राशि प्रोत्साहन के रूप में दी जाएगी। और कंपनी मुख्यालय में इस योजना के क्रियान्वयन के लिए विजिलेंस सेल गठित किया गया और इस विजिलेंस सेल को भी सूचित सूचना भेजी जा सकती है, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 6 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के जल संसाधन विभाग ने बीते वर्षों में सिंचाई के क्षेत्र में हासिल की गई अनेक उपलब्धियों का ब्यौरा दिया है। और इसमें दरअसल इस अवसर पर मध्य प्रदेश के जल संसाधन मंत्री तुलसी राम सिलावट हैं। इन्होंने कहा है कि सिंचाई क्षमता में बीते दो साल में तीन लाख अड़तालीस हजार हेक्टेयर क्षेत्र की वृद्धि हुई है और विभाग द्वारा वर्तमान में सैंतीस लाख सात हजार हेक्टेयर सिंचाई क्षमता विकसित की जा चुकी है और तवा परियोजना के कमांड जायद फसल के लिए किसानों को नवासी हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा मिल रही है और 2020-21 और 21-22 में 840.3 करोड़ रुपए की राजस्व की वसूली की गई है। वहीं 2022-23 में आप देखें सितंबर तक दो सौ छियासठ दशमलव ग्यारह करोड़ रुपए राजस्व की वसूली की जा चुकी है और विभाग ने वर्ष 2020-21 में एक लाख पंद्रह हजार हेक्टेयर सिंचाई क्षमता विकसित करने के लक्ष्य के विरुद्ध एक लाख सोलह हजार हेक्टेयर सिंचाई क्षमता विकसित की गई है। वहीं आप देखेंगे 2021-22 के लक्ष्य एक लाख सत्तर हजार हेक्टेयर के विरुद्ध एक लाख इकहत्तर हजार हेक्टेयर क्षेत्र में नवीन सिंचाई क्षमता विकसित की गई है और कुल सिंचाई क्षमता बढ़ाकर एक चालीस लाख हेक्टेयर करने के लक्ष्य को 31 दिसंबर 2023 तक पूर्ण किया जाएगा। और विभाग द्वारा मध्य प्रदेश में बीते दो वर्षों में कुल 126 नई बेहद मध्यम और सिंचाई लघु सिंचाई परियोजनाएं शुरू की गई हैं। इनमें चार बेहद और दस मध्यम और आप देखें 112 लघु परियोजनाएं शामिल हैं और इन सभी 126 सिंचाई परियोजनाओं की लागत आप देख छह हजार सात सौ करोड़ रुपए है। इन नई सिंचाई परियोजनाओं से तीन लाख चौंतीस हजार हेक्टेयर सिंचाई क्षमता विकसित होगी।
और आप देखिए मध्य प्रदेश बहुप्रतीक्षित कैन बेतवा लिंक राष्ट्रीय परियोजना का जल्द कार्य जल्द शुरू किया जाएगा और चवालीस हजार छह सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत की इस राष्ट्रीय परियोजना में से मध्य प्रदेश के सूखाग्रस्त बुंदेलखंड के क्षेत्र के आठ लाख ग्यारह हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा होगी और साथ ही लगभग आप देखेंगे इकतालीस लाख आबादी को पेयजल पानी का जल भी उपलब्ध उपलब्ध होगा। इस परियोजना से 103 मेगावाट बिजली का उत्पादन भी होगा, जिसका पूर्ण उपयोग मध्य प्रदेश करेगा। कैन बेतवा लिंक परियोजना से राज्य के 10 जिलों की 28 तहसीलों के 240 ग्राम लाभान्वित होंगे, जो बुंदेलखंड वाले में पड़ते हैं। और मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में भूजल स्तर को बढ़ाने, पेयजल संकट को दूर करने और सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से अटल भूजल योजना प्रारंभ की गई है। और लगभग आप देखिए 314 करोड़ चौवन लाख रुपए की लागत की इस परियोजना में प्रदेश के छह जिलों के नौ विकास खंडों के छह सौ अठहत्तर गांवों में जनभागीदारी से जल संवर्धन और भूजल स्तर में सुधार किए के कार्य किए जा रहे हैं। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर और चंबल अंचल में सिंचाई एवं पेयजल आपूर्ति के लिए छह सौ छह हजार छह सौ एक करोड़ रुपए की श्रीमंत माधव राव सिंधिया नवीन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना प्रारंभ की गई है। और इस परियोजना से मध्य प्रदेश के गुना, शिवपुरी, श्योपुर जिले में दो लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध होगी और छह जलाशयों का निर्माण होगा। साथ ही सिंचाई, पेयजल, मछली पालन, पर्यटन, रोजगार के अवसर में वृद्धि होगी और क्षेत्र का भूजल स्तर भी बढ़ेगा। आप देखेंगे। और याद रहे, सूक्ष्म सिंचाई पद्धति पर आधारित योजनाओं का निर्माण करने वाला मध्य प्रदेश देश का अग्रणी राज्य है। और विभाग की वर्तमान निर्माणाधीन पचपन बेहद और मध्यम सिंचाई परियोजना में आधुनिक दबाव युक्त पाइप आधारित सूक्ष्म सिंचाई पद्धति का उपयोग किया जा रहा है। और जल संसाधन विभाग ने बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 के प्रावधानों को लागू करने के लिए विशेषज्ञ समिति गठन करने वाला मध्य प्रदेश का अग्रणी राज्य है देश में। मध्य प्रदेश में डैम सेफ्टी रिव्यू पैनल गठित है और पिछले पांच वर्षों में 148 करोड़ रुपए की लागत से 25 बांध बांध की मरम्मत का कार्य भी किया जा चुका है। आने वाले पांच वर्षों में 27 बांधों की सुरक्षा मरम्मत की जाएगी और इसके लिए विश्व बैंक के सहयोग से 500 आप देखेंगे इक्यावन करोड़ रुपए की स्वीकृति मिली है। इस तरह के देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो भी संगठन है उनके बारे में जरूर एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। वर्ल्ड बैंक की बात हो रही है, इनसे क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है, क्या कर लेता है, पूछ लेता है। वर्ल्ड बैंक की बात करें, विश्व बैंक की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है, दिसंबर 1944 में। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। भारत भी इसका सदस्य है। क्या है? भारत भी इसका सदस्य है, ये भी याद रखिए। और देखिए जो योजनाएं रहती हैं वो किससे संबंधित हैं, किस उद्देश्य के लिए लाई गई हैं, ये जरूर आप लोग कवर कर लिया करिएगा, ठीक है, याद रखा करिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 8 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने स्वयंसेवी संस्था आरूसी द्वारा भोपाल में आयोजित सत्रहवीं ब्लाइंड चैलेंज कार रैली 2022 का शुभारंभ किया है। और स्वयंसेवी संस्था आरूसी द्वारा मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय, मुख्य निर्वाचन अधिकारी और होटल ताज लेक फ्रंट के साथ मिलकर L L I C Madhya Pradesh tourism and aquarium के सहयोग से इस कार रैली का आयोजन किया गया है। और इस वर्ष रैली को गुलजार गुलजार साहब के गुलजार साहब ने नाम दिया। हम सफर यह संदेश देते हुए हम सभी पर्यटन स्थलों और अन्य सार्वजनिक स्थानों को विकलांगों के अनुकूल बनाना है और हर तरह से विकलांगों को अपने साथ शामिल करना है। प्रतियोगिता को दो वर्गों में बांटा गया है। विशेषज्ञ वर्ग जो पूर्व में आरुषि की कार रैली में से किसी भी विजेता रहा हो, और दूसरा है नौ सिखिए वर्ग जिन्होंने कोई भी रैली नहीं जीती हो या फिर आप देखेंगे कि पहली बार भाग ले रहे हो। और न्यूनतम पेनल्टी अंकों के साथ समाप्त होने वाली प्रतियोगिता को विजेता घोषित किया गया है और प्रत्येक मिनट की देरी के लिए एक पेनल्टी अंक और एक चेक पॉइंट पर एक मिनट पहले प्रवेश करने पर पांच पेनल्टी अंक थे। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं आप लोग। ये आप देखें 9 जनवरी 2023 की खबर है। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड ने सत्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में इंदौर में ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में एमपी टूरिज्म पवेलियन में global organisation of people of Indian origin के देश आठ देश के चैप्टर के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। और यह एमओयू फ्रांस में मेट्रोपोल पेरिस मॉरिशस रीयूनियन दो मार्टिनिक श्रीलंका गोपियो इंटरनेशनल मलेशिया मॉरिशस के साथ किए गए हैं। और एमओयू पर प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति एवं प्रबंध संचालक टूरिज्म बोर्ड शिव शेखर शुक्ला ने टूरिज्म बोर्ड की ओर से और जीओपीआईओ के आठ देशों के अध्यक्षों ने हस्ताक्षर किए हैं। और प्रमुख सचिव ने कहा है कि यह एमओयू प्रदेश के पर्यटन क्षेत्र के विकास में अधिक सहयोग स्थापित करने और पर्यटक स्थलों को बढ़ावा देने के और प्रचार प्रसार के उद्देश्य से किया गया है। यह अनुसंधान, संवर्धन और पर्यटन विकास में सहयोग को मजबूत करने और बढ़ावा देने और विकसित करने का प्रयास करेगा। प्रमुख सचिव ने भारतीय मूल का प्रत्येक व्यक्ति वास्तव में देश का एक सांस्कृतिक राजदूत है। उन्होंने सभी प्रवासी भारतीयों से भारत की संस्कृति का विदेश में प्रचार करने की अपील भी की है। और अध्यक्ष G O P I O France Rajaram Manu Swamy ने कहा है कि एमओयू दोनों देशों के लिए उपयोगी रिश्ते का मार्ग प्रशस्त करेगा और यह मध्य प्रदेश पर्यटन और फ्रेंची फ्रेंच भाषी क्षेत्रों के बीच मौजूद बंधन को और मजबूत करेगा। और आप देखिए इस तरह का पर्यटन क्षेत्र आप देखते हैं कि अर्थव्यवस्था में एक बड़ा योगदान भी देता है। 9 जनवरी 2023 की घटना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के इंदौर में सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का उद्घाटन किया है। और प्रधानमंत्री ने आबादी का अमृत आजादी का अमृत महोत्सव भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में प्रवासी भारतीयों का योगदान विषय पर पहली बार डिजिटल पी पी बी डी प्रदर्शनी का भी उद्घाटन किया है। और प्रधानमंत्री ने सुरक्षित सुरक्षित कानूनी व्यवस्थित कानूनी और व्यवस्थित और कुशल प्रशासन के महत्व को रेखांकित करने के लिए एक स्मारक डाक टिकट सुरक्षित जाएं प्रशिक्षित जाएं प्रशिक्षित जाएं भी जारी किया है। और प्रवासी भारतीय दिवस पीवीडी सम्मेलन भारत सरकार का प्रमुख कार्यक्रम है जो प्रवासी भारतीयों के साथ जुड़ने और प्रवासी भारतीयों को एक दूसरे के साथ बातचीत करने में सक्षम बनाने के लिए महत्वपूर्ण मंच प्रदान करता है। इंदौर में 8 से 10 जनवरी 2023 तक मध्य प्रदेश सरकार के सहयोग से सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन आयोजित हुआ है। इस सम्मेलन का विषय प्रवासी अमृतकाल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार रखी गई है, थीम रखी गई है। और लगभग सत्रह सत्तर विभिन्न देशों के पैंतीस सौ से अधिक प्रवासी भारतीय सदस्यों ने पीबी डी कन्वेंशन के लिए पंजीकरण कराया था। और सम्मेलन सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि आज़ादी का अमृत महोत्सव की थीम पर पहली बार डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस प्रदर्शनी आयोजित की गई है, जो गौरवशाली युग को एक बार फिर से सामने लाती है। और अमृत काल की अगले 25 वर्षों की यात्रा में प्रवासी भारतीयों की महत्वपूर्ण भूमिका पर प्रकाश डालते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि उनके द्वारा भारत की अनूठी वैश्विक दृष्टि और वैश्विक व्यवस्था में इसकी भूमिका को मजबूत किया जाएगा। और आप देखें पीबीडी कन्वेंशन में पाँच विषयगत पूर्ण सत्र होंगे। युवा कार्यक्रम खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर की अध्यक्षता में नवाचार और नई प्रौद्योगिकियों पर प्रवासी युवाओं की भूमिका पर बल सत्र, पहला सत्र। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया की अध्यक्षता और विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह की सह अध्यक्षता में अमृत काल में भारतीय हेल्थ केयर इकोसिस्टम को बढ़ावा देने में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका विजन दो दो हज़ार सैंतालीस पर दूसरा सत्र। और विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी की अध्यक्षता में भारत की सॉफ्ट पावर का लाभ उठाना और शिल्प व्यंजन और रचनात्मकता के माध्यम से सद्भावना पर तीसरा सत्र। शिक्षा कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की अध्यक्षता में भारतीय कार्यबल की वैश्विक गतिशीलता को सक्षम करना भारतीय डायस्पोरा की भूमिका पर चौथा सत्र। और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में राष्ट्रीय राष्ट्र निर्माण के लिए एक समावेशी दृष्टिकोण की दिशा में प्रवासी उद्यमियों की क्षमता का उपयोग पर पांचवा सत्र। और सत्रहवें पीबीडी कन्वेंशन का महत्व, क्योंकि यह पाँच चार साल के अंतराल के बाद और कोविड नाइन्टीन महामारी की शुरुआत के बाद पहली बार एक वास्तविक कार्यक्रम के रूप में आयोजित किया जा रहा है। और महामारी के दौरान 2021 में पिछली पीबीडी सम्मेलन वर्चुअल तौर पर आयोजित किया गया था। और देखिए 1915 में महात्मा गांधी लौटे थे ना भारत, तो उन्हीं की दक्षिण अफ्रीका से लौटे हुए थे। तो प्रवासी भारतीय, प्रवासी कहने का मतलब होता है कि अपना स्थान छोड़कर कहीं और रह रहे हैं। अब देखिए वो पढ़ाई के लिए हो सकते हैं, आप भी तो अगर शहर बदल के कहीं रह रहे हैं तो प्रवासी ही तो हैं उस शहर में, ठीक है। अब आप देखिए वहां अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो घर कुछ भेजते होंगे। 9 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने बताया कि चिकित्सा शिक्षा विभाग के नवाचार मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन के अंतर्गत American Association of Physician of Indian Origin और मध्य प्रदेश सरकार के बीच ओएमयू हस्ताक्षर किए गए हैं। प्रवासी भारतीय सम्मेलन के दूसरे दिन चिकित्सा शिक्षा मंत्री पर विश्वास कैलाश सारंग ने American Association of Physician Physician of Indian Origin और संगठन के चिकित्सकों के साथ विशेष चर्चा के दौरान यह निर्णय लिया है। और चिकित्सा शिक्षा मंत्री सारंग ने कहा कि अमेरिका में डॉक्टर्स के प्रतिष्ठित संगठनों के साथ एमओयू से प्रदेश में चिकित्सा शिक्षा और शोध क्षेत्र में नए आयाम विकसित हो सकेंगे। मंत्री ने अमेरिका से आए चिकित्सकों के संगठन अमेरिकी American Association of Physician of India Origin के साथ चिकित्सा शिक्षा और शोध के क्षेत्र में परस्पर आदान प्रदान के लिए विस्तृत चर्चा भी की है। और मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन के अंतर्गत होने जा रहे इस एमओयू में ए ए पी आई द्वारा मध्य प्रदेश की चिकित्सा विद्यालयों और चिकित्सकों की कैपेसिटी बिल्डिंग और ट्रेनिंग, चिकित्सा के विषय विशेषज्ञता के सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना में तकनीकी सहयोग, चिकित्सा शोध के क्षेत्र में कॉले कोलेबोरेशन के साथ ही चिकित्सा विद्यार्थियों और चिकित्सकों के लिए ऑनलाइन लेक्चर्स एवं वर्कशॉप में अपना पहला अपना सहयोग प्रदान किया जाएगा इसमें।
अगली खबर आप देखेंगे, ये आप देखेंगे दस जनवरी दो, दस जनवरी 2023 की है। राज्य शासन द्वारा भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्था में उचित पितिकर और पारदर्शिता का अधिकार अधिनियम 2013 में कार्यवाही समय सीमा पूर्ण करने और समीक्षा के लिए राज्य भूमि अधिग्रहण बोर्ड गठित किया गया है। और भूमि अर्जन परियोजना की मॉनिटरिंग, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन के कार्य की समीक्षा, प्रक्रियाओं का सरलीकरण, विषय विशेषज्ञों और संस्थाओं की सेवाएं प्राप्त करना और राज्य शासन की को अनुशंसाएं प्रस्तुत करना बोर्ड के दायित्व होंगे। और इन दायित्वों के अधीन मध्य प्रदेश राज्य भूमि सुधार आयोग की को राज्य भूमि अधिग्रहण बोर्ड भी घोषित किया गया है। अगला 10 जनवरी 2023 की है घटना। 10 जनवरी द्रौपदी मुर्मू जो हमारे देश की राष्ट्रपति, बिलियन कन्वेंशन सेंटर इंदौर में तीन दिवसीय सत्तरवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का समापन किया है। उन्होंने अपने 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 क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए 27 प्रवासी भारतीयों को प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार भी दिया है। और कार्यक्रम में गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली और सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी विशेष रूप से शामिल हुए। राष्ट्रपति ने प्रवासी भारतीय सम्मान प्रवासी भारतीयों को दिए जाने वाला देश का सर्वोच्च सम्मान है। यह उनके भारत और अन्य देशों के लिए किए गए कार्यों और योगदान को प्रदर्शित करता है। और मुख्यमंत्री ने शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि यहाँ प्रवासी भारतीयों ने नवो ग्लोबल पार्क में पौधे भी लगाए हैं। अतिथि को क्यू आर कोड दिए गए हैं जिनमें वे रोपे गए पौधे की देखरेख की जानकारी भी प्राप्त कर सकेंगे। और प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रवासी भारतीयों में समुदाय कल्याण में डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली राष्ट्रपति गुयाना के हैं, डॉक्टर कर्णन अमलम इथोपिया के हैं, सुश्री सुश्री रीना विनोद पुष्करना इजराइल, परमानंद सुखमल दासवानी एकांगो, मोहनलाल हीरा दक्षिण अफ्रीका, शिव कुमार ना, नादेशन श्रीलंका, डॉक्टर देवचंद भोज शर्मा सूरीनाम। समुदाय कल्याण और मेडिसिन के लिए doctor Amal Kumar Mukhopadhyay Germany, doctor L Alexander John Brunei. समुदाय कल्याण और व्यापार के लिए अमित कैलाश चंद कैलाश चंद लाथ ए पोलैंड, संजय कुमार सिंह भाई पटेल दक्षिण Sudan, doctor Darshan Singh Dhaliwal America, Siddharth वाल चंदन ए संयुक्त अरब अमीरात। विज्ञान और तकनीकी शिक्षा में प्रोफेसर जगदीश चंदपति ये ऑस्ट्रेलिया, डॉक्टर अर्चना शर्मा स्विट्जरलैंड। शिक्षा में संजीव मेहता भूटान, सुश्री मकसूदा सरफी सियोटानी जापान, डॉक्टर राजा गोपाल मैक्सिको। और शिक्षा समुदाय कल्याण के लिए जस्टिस फ्रैंक आर्थर सिफर साद त्रिनिदाद और टोबैगो। कला संस्कृति दिलीप लोंडो ब्राजील, डॉक्टर वेंकुटम अवयर लक्ष्मण ए कनाडा, डॉक्टर जुगनेदर सिंह ए निजर इक्वेशिया में। सूचना प्रौद्योगिकी में प्रोफेसर रामजी प्रसाद डेनमार्क, व्यापार पीयूष गुप्ता सिंगापुर, अशोक तिवारी उज्बेकिस्तान। और मीडिया में आप देखिए चंद्रकांत पटेल यूनाइटेड किंगडम आपको देखने को मिलेगा। ये पुरस्कार विजेताओं को भी आप लोग याद रखिएगा, इनसे भी डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है।
अगली खबर है आपकी 11 जनवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विलियन कन्वेंशन सेंटर इंदौर में सातवीं ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का वर्चुअल शुभारंभ किया है। इस समिट का समापन 12 जनवरी को होगा। कब होगा? 12 जनवरी को होगा। और इसमें आप देखेंगे कि ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली और सुरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी विशेष रूप से शामिल हुए और इन्होंने संबोधन भी दिया। और अपने संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी साहब ने कहा है कि हमारे मजबूत मैक्रो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स दुनिया का नेतृत्व करने में सक्षम है और आज भारत विश्व की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था है और आगामी चार पांच वर्ष में भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। यह वैश्विक पटल पर भारत का दशक नहीं बल्कि भारत की शताब्दी है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि इंदौर में हो रही यह समिट सही अर्थ में वैश्विक है। इस समिट में जहां सूरीनाम और गुयाना के राष्ट्रपति आए हुए, इस समिट में और मॉरिशस के वित्त मंत्री, बांग्लादेश के वाणिज्य और मंत्री, जिम्बाब्वे के खनिज मंत्री भी आए थे और विश्व के 33 देश के प्रतिनिधि और कुल चौरासी देशों के 431 डेलीगेट्स इसमें आए थे। और ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के दूसरे दिन प्रदेश में औद्योगिक निवेश बढ़ाने के लिए नौ सेशन में निवेशकों से चर्चा भी हुई है। मध्य प्रदेश से निर्यात को बढ़ावा देने पर चर्चा होगी होगी और इसके साथ ही अन्य सेशन में सामाजिक बुनियादी ढांचे के विकास के लिए वित्तीय सहायता, access Madhya Pradesh complete business solutions विषय पर भी निवेशकों से चर्चा होगी। और एक अन्य सेशन में आप देखिए इंडिया, इजराइल, यूएसए और यूएई समूह साझा निवेश पर भी चर्चा होगी। और इसमें आप देखेंगे कि समिट के दूसरे दिन सेशन में प्रमुख रूप से भारत की पांच ट्रिलियन की इकोनॉमी में मध्य प्रदेश का योगदान, एरोस्पेस डिफेंस के क्षेत्र में मध्य प्रदेश में संभावनाएं, भारत में मैन्युफैक्चरिंग को गति देने में मध्य प्रदेश का योगदान, शिक्षा और कौशल विकास पर मध्य प्रदेश में बेहतर शिक्षा निवेश की बेहतर निवेश की संभावना विषय पर निवेशकों के बीच चर्चा होगी। और विशेष सेशन में मध्य प्रदेश में स्टार्टअप के लिए अनुकूल वातावरण पर चर्चा होगी। और इन सभी सेशन में आप देखें विषय विशेषज्ञ और मध्य प्रदेश के निवेश अनुकूल खूबियों के बारे में भी जानकारी होगी। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने अमेरिका से समिट में वर्चुअली जुड़ते हुए कहा है कि मध्य प्रदेश में देश का एक चौथाई ऑर्गेनिक कॉटन का उत्पादन होता है और नवकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में मध्य प्रदेश का योगदान बीस प्रतिशत है। अब ग्रीन हाइड्रोजन मिशन भी में भी कार्य हो रहा है। मध्य प्रदेश वाइल्ड लाइफ टूरिज्म के क्षेत्र में भी पहचान बना रहा है। और जे जे एस डब्ल्यू ग्रुप के पार्थ मित्तल ने कहा है कि हमारे समूह की प्रदेश में पैंतालीस हजार कितना चार हजार पांच सौ करोड़ रुपए के निवेश की योजना है, पैंतालीस सौ। और इसके अंतर्गत पन्ना में सीमेंट प्लांट की पीथमपुर में पंद्रह सौ करोड़ रुपए की लागत से पेंट की इकाई बनाई जा रही है। और रिलायंस ग्रुप ने आप देखेंगे कि निखिल आर मेसवानी ने कहा है कि दिसंबर 2023 तक प्रदेश के सभी तहसीलों में 5G की सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी और किफायती डिजिटल सुविधाओं से छात्रों, किसानों और आम आदमी को लाभ भी होगा। और रिलायंस ग्रुप राज्य में अब तक आप देखें बाईस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के निवेश कर चुका है और चालीस हजार करोड़ रुपए के निवेश की योजना भी इसमें है। अडानी ग्रुप के प्रणव अडानी ने कहा है कि मध्य प्रदेश में अडानी समूह साठ हजार करोड़ रुपए का निवेश करने जा रहा है और जिसमें बड़ी संख्या में रोजगार के अवसर निर्मित होंगे। और समिति द्वारा धार, गुना, दमोह, उज्जैन, आप देखेंगे कि इंदौर में फूड पार्क स्थापित किए, किए जा रहे हैं। तो ये भी याद रखिएगा ग्लोबल समिट के बारे में। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये तेरह जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवगौड़ा ने कोषालयों में आधार आधारित भुगतान के माध्यम से हितग्राहियों को भुगतान सुविधा देने की वाली नई व्यवस्था का शुभारंभ किया है और जिससे प्रदेश देश के उन अग्रणी राज्यों में शामिल हो गया है जो यह सुविधा उपलब्ध कराते हैं हमने यहाँ। और इस अवसर पर आप देखिए वित्त मंत्री ने बताया कि कोषालयों में लागू एकीकृत वित्तीय प्रबंधन सूचना प्रणाली को और ज्यादा सक्षम बनाने के लिए विगत कुछ वर्ष कुछ समय से नए आयाम जोड़े जा रहे हैं। और डिजिटल लेखा प्रेषण बिल पारित करने में ई साधन, आम नागरिकों को कर राजस्व का भुगतान करने के लिए ई चालान में सभी भुगतान विकल्प उपलब्ध कराए जाएं गए हैं। और इससे न सिर्फ वित्तीय व्यवहार में आसानी हुई बल्कि वित्तीय अनुशासन लाने में भी सफलता मिली है। अब वित्तीय कार्यप्रणाली को और सरल और सुदृढ़ और हितग्राही मूलक बनाने के उद्देश्य से आधार आधारित भुगतान की नई व्यवस्था 16 जनवरी 2023 से प्रदेश के सभी कोषालयों में लागू हो जाएगी और नई व्यवस्था से दो दोहरे लाभ को चिन्हित कर रोका जा सकेगा और साथ ही असफल भुगतान में, में भी कमी आएगी। और आप देखें वित्त मंत्री ने कहा है कि प्रदेश की एकीकृत वित्तीय प्रबंधन सूचना प्रणाली के अंतर्गत सभी हितग्राहियों को वर्ष 2010 में से उनके बैंक खाते में सीधे ई भुगतान किया जा रहा है और समय की आवश्यकता और वित्तीय प्रबंधन में आ रहे बदलाव को देखते हुए ई भुगतान प्रणाली को प्रभावी बनाते हुए अब हितग्राहियों को बैंक खाते के साथ साथ आधार आधारित भुगतान करना भी संभव हो गया है। वित्त मंत्री ने कहा है कि अब प्रदेश में आधार आधारित भुगतान के साथ बैंक खाता आधारित ई भुगतान को सीधे भारतीय रिजर्व बैंक की ई कुबेर प्रणाली से समस्त कोषालयों में 16 जनवरी 2023 से प्रारंभ किया जा रहा है। और ई कुबेर लागू होने से प्रदेश के समस्त ई भुगतान तेजी से संबंधित हितग्राही के बैंक खाते में प्राप्त होंगे और यह प्रणाली सभी कार्य दिवस पर 24 घंटे उपलब्ध रहेगी। और वित्त मंत्री ने बताया कि नई प्रणाली को लागू करने से आंकड़ों का मिलान आसान हो जाएगा और पूर्व में बैंकों द्वारा प्राप्ति एवं भुगतान की जानकारी भौतिक रूप से कोषालयों को दी जाती थी, जो भारतीय रिजर्व बैंक और महालेखाकार को भी भेजी जाती थी, जिससे आंकड़ों की भिन्नता की कई समस्याएं भी थीं। और ई कुबेर के आने से भारतीय रिजर्व बैंक से सीधे व्यवहार होंगे व्यवहार होंगे वित्तीय लेन देन के आंकड़ों के मिलान की समस्या समाप्त होगी। आरबीआई की अगर हम लोग बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है और बैंकों का बैंक भी कहते हैं, केंद्रीय बैंक है हमारी। एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इस दिशा में आगे बढ़ते हुए डिजिटल इंडिया कार्यक्रम में प्रदेश के योगदान को और बढ़ाया जाएगा। वर्तमान एकीकृत वित्तीय प्रबंधन सूचना प्रणाली के स्थान पर आधुनिक तकनीक नवाचारों को शामिल करते हुए फेसलेस, पेपरलेस, कॉन्टैक्टलेस और कैशलेस वित्तीय व्यवहार को लागू करने और यूजर फ्रेंडली सिस्टम विकसित करने के उद्देश्य से I F M I S next G E N का विकास भी किया जा रहा है। अच्छी बात है।
अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये तेरह जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम मंत्री ओम प्रकाश सखलेचा ने मध्य प्रदेश और एवं प्रौद्योगिकी परिषद मैपकास्ट में आठवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के कर्टन रेजर कार्यक्रम के तहत विज्ञान महोत्सव का ब्रोशर लॉन्च किया है। और आठवां विज्ञान महोत्सव भोपाल में 21 से आप देखिए 24 जनवरी तक मध्य प्रदेश में पहली बार आयोजित किया जाएगा। और अब इस महोत्सव के साथ आयोजन देश के विभिन्न शहरों में हो चुके हैं। और भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव में विज्ञान के क्षेत्र में हुई प्रगति पर आधारित एक विशेष प्रदर्शनी लगाई जाएगी। और लगभग दो लाख स्क्वायर फीट की जगह पर लगने वाली प्रदर्शनी में इसरो, परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष विभाग, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, डीआरडीओ सहित विज्ञान के क्षेत्र में कार्य करने वाले भारत के 300 से अधिक संस्थानों की उपलब्धता उपलब्धियों को प्रदर्शित करेंगे यहाँ। और साथ ही 19 जनवरी 2023 को रन फॉर साइंस का आयोजन होगा। और विज्ञान के प्रति लोगों की जागरूकता के लाने के उद्देश्य से यह रन टीटी नगर स्टेडियम में शुरू होकर मैनेट परिसर पर समाप्त होगी। और भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के कार्यकारी निदेशक अरविंद रानडे ने बताया कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव की शुरुआत 2015 में आईआईटी दिल्ली में से हुई थी। और इस महोत्सव के दौरान स्टूडेंट्स साइंस विलेज कार्यक्रम भी होगा। साइंस विलेज मध्य प्रदेश के विभिन्न दूरस्थ इलाकों के 1500 बच्चे शामिल होंगे जो विज्ञान और इसके चमत्कार को करीब से देख सकेंगे। और साथ ही वैज्ञानिक science literature festival, startup hub जैसी गतिविधियां भी होंगी। और जैव प्रौद्योगिकी विभाग के सीनियर साइंटिस्ट संजय मिश्रा ने बताया कि यह महोत्सव कोई सेमिनार या कॉन्फ्रेंस नहीं है, यह एक ऐसा समारोह है जिसमें स्कूल के स्टूडेंट को से लेकर रिटायर्ड अधिकारी सहित देश के विशिष्ट वैज्ञानिक शामिल होंगे। और याद रहे, यह विज्ञान के व्यापक प्रचार प्रसार का आयोजन है। इस महोत्सव की पंद्रह गतिविधियां जैसे artisan technology, village vocal for local, new age age technology show, mega science and technology exhibition, international science film festival, science through games and toys, startup conclave होगी। इसमें आप देखेंगे दस हजार से अधिक प्रतिभागी भी शामिल होंगे। कितने? दस हजार से ज्यादा, दस हजार से अधिक। अगली आप देखिए चौदह जनवरी 2023 को रीवा अल्ट्रा मेगा सोलर लिमिटेड को नवकरणीय ऊर्जा परियोजना के लिए रूरल रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन द्वारा एक हजार करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने के हेतु करार किया गया है। और आरईसी ने वितरण सुधारों को और मजबूत करने के लिए एमपी डिस्कॉम को पचास कितना पांच हजार रुपये पांच हजार करोड़ रुपए की राशि देने की प्रतिबद्धता भी व्यक्त की है। और ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 में इसके लिए एमओयू पर हस्ताक्षर भी हुए हैं। इसके अलावा आरईसी ने Madhya Pradesh power management company limited के साथ भी पंद्रह हजार छियासी करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और आरयूएमएसएल से हुए कारण करारनामे के अनुसार आरईसी द्वारा अक्षय ऊर्जा पार्कों परियोजनाओं के विकास, बिजली वितरण संबंधी सहित संबंधी बुनियादी ढांचे को कवर करने वाली नवकरणीय ऊर्जा परियोजना के लिए एक हजार करोड़ रुपए की सहायता उपलब्ध कराने निर्धारित किया गया है। और आप देखेंगे रीवा अल्ट्रा मेगा सोलर लिमिटेड को मध्य प्रदेश में बड़े पैमाने पर सौर पार्क विकसित करने के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा सोलर पार्क डेवलपर नामांकित किया गया है। इस परियोजना को प्रदेश के नवकरणीय ऊर्जा लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम माना गया है और प्रदेश का लक्ष्य वित्तीय वर्ष 2024 तक नवकरणीय स्रोतों के माध्यम से आवश्यकता वाली बिजली का 20 प्रतिशत, वित्तीय वर्ष 2027 तक 30 प्रतिशत और वित्त वर्ष 2030 तक 50 प्रतिशत उत्पादन करने का है। और इसके अतिरिक्त आप देखें आरईसी ने विश्व बैंक की साझेदारी में चुनौती चुनिंदा राज्य स्वामित्व वाली बिजली वितरण कंपनियों के लिए एक वित्त पोषण योजना भी तैयार की है और इसे आई आर ई सी विश्व बैंक कार्यक्रम के एक भाग के रूप में वित्तीय सहायता की कुल मात्रा एक अरब अमेरिकी डॉलर उपलब्ध होगी इसके लिए। ठीक है, आगे आप देखेंगे 16 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद के महानिदेशक डॉक्टर अनिल कोठारी ने बताया कि स्कूली बच्चों और जनमानस में विज्ञान के प्रति जागरूक ला, जागरूकता लाने के और प्रचार प्रसार के उद्देश्य से 21 से 24 जनवरी तक भोपाल में आठवें अंतर्राष्ट्रीय साइंस फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया जाएगा। और आठवें साइंस फेस्टिवल का आयोजन भारत सरकार की जैव प्रौद्योगिकी, विज्ञान प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी विभाग, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, अंतरिक्ष विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग, विज्ञान भारती और तथा Maulana Azad national institute of technology के संयुक्त तत्वाधान में किया जा रहा है। इस साइंस फेस्टिवल के लिए मध्य प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद भोपाल नोडल एजेंसी होगी। और 21 से 24 जनवरी के दौरान इस विज्ञान महोत्सव में देश भर से 8000 से अधिक प्रतिनिधि शामिल होंगे। और आज़ादी के अमृत काल में हो रहे इस महोत्सव का मुख्य विषय है, थीम क्या है, विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार के साथ अमृत काल की ओर अग्रसर देश। मैप कॉस्ट के महानिदेशक डॉक्टर अनिल कोठारी ने बताया कि इस साइंस के फेस्टिवल के अंतर्गत 19 जनवरी से रन फॉर साइंस मैराथन का आयोजन मध्य प्रदेश के विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद की ओर से किया जा रहा है। और साढ़े तीन किलोमीटर की मैराथन भोपाल में टीटी नगर स्टेडियम से शुरू हो, होगी और मिनट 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 कैंपस में समापन होगा। उन्होंने बताया कि साइंस मैराथन का आयोजन भोपाल में पहली बार होने जा रहा है और आठवें भारतीय भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के तहत किया जा रहा है। और रन में लगभग आप देखिए 2000 से अधिक स्कूली और कॉलेज के विद्यार्थी और आमजन भी शामिल होंगे इसमें, तो ये भी देखने को मिलेगा। ये आप देखिए 17 जनवरी की खबर है। क्या हुआ 17 जनवरी को? 17 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नई दिल्ली से इंदौर में कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल का वर्चुअल लोकार्पण किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि इंदौर में कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल शुभारंभ होने से प्रदेशवासियों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं मिलेगी और यह उच्च कोटि का अस्पताल है। प्रदेश के लोगों को अब इलाज के लिए दिल्ली या मुंबई जाने की जरूरत नहीं होगी। उन्होंने बताया कि उद्योगपति अनिल अंबानी द्वारा इंदौर को चिकित्सा के क्षेत्र में यह बड़ी सौगात दी गई है और मुख्यमंत्री ने स्वस्थ शरीर के लिए इस हॉस्पिटल में योग, प्राणायाम, व्यायाम जैसी कई तरह की व्यवस्थाएं हैं और बीमार पड़ने पर अच्छे हॉस्पिटल की सुविधा भी जरूरी होती है। इसके लिए यह हॉस्पिटल उपयोगी साबित होगा।
तो स्वास्थ्य व्यवस्था को ध्यान में देखा जा रहा है। सत्रह जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव ने बताया कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने सेतु बंधन योजना में मध्य प्रदेश के लिए चार महत्वपूर्ण विकास परियोजनाओं को मंजूरी दी है। यह विकास परियोजनाएं भोपाल, सिवनी और ग्वालियर जिलों के लिए रहेंगी। भोपाल, सिवनी और ग्वालियर। लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव ने बताया कि छोटा रेलवे ओवरब्रिज काली परेड से अयोध्या बाईपास भोपाल के निर्माण के लिए मंत्रालय ने बत्तीस करोड़ चवालीस लाख रुपए की राशि स्वीकृति की। इसी प्रकार railway overbridge national highway number सात सिवनी सिटी जिला सिवनी के लिए 126 करोड़ चालीस लाख रुपए स्वीकृत किए गए। यह राशि केंद्रीय सड़क अधोसंरचना कोष अधिनियम 2000 सेतु बंधन योजना में स्वीकृत की गई है। और इसी प्रकार मंत्रालय ने सेतु बंधन योजना में railway under bridge Dabra railway station के पास हरिशंकर पुरम से महलगांव रेलवे ट्रैक ग्वालियर और मोहना रेलवे ओवरब्रिज ग्वालियर के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी है। मंत्री गोपाल भार्गव ने बताया कि इससे जिलों के विकास को और ज्यादा गति मिलेगी और बढ़ती सड़क अधोसंरचना से मध्य प्रदेश देश के अर्थव्यवस्था में भरपूर योगदान देने में सक्षम बनेगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये आप देखिए 18 जनवरी 2023 को राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने विक्रम कीर्ति मंदिर उज्जैन स्थित पुरातत्व संग्रहालय परिसर में नवीन भवन सहित नई विधि विधिकाओं का भूमि पूजन किया है। और साथ ही राज्यपाल उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पुरातत्व संग्रहालय का निरीक्षण भी किया है। और उज्जैन में उज्जैन विक्रम विश्वविद्यालय स्थित विक्रम कीर्ति मंदिर संग्रहालय में शहर के समृद्ध इतिहास के कुछ संग्रह, जिसमें लगभग सभी अवधियों और शासकों की कलाकृतियां हैं। और संग्रहालय में प्रागैतिहासिक युग की 650 कलाकृतियां और 3000 दुर्लभ पांडुलिपियों का विशाल संग्रह है। और संग्रहालय का वर्तमान भवन जीर्ण शीर्ण है। उज्जैन स्मार्ट सिटी द्वारा संग्रहालय की जीर्णोद्धार और उन्नयन का कार्य किया जाएगा। और इसके लिए मेमर्स messrs Doshi consultant pro limited Indore के कायादेश जारी किया जा चुका है। और प्रस्तावित कार्य में आप देखिए 1200 वर्ग मीटर के नए भवन का निर्माण, पैंतीस सौ, पैंतालीस सौ, चार हजार पाँच सौ वर्ग मीटर के मौजूदा ढांचे का उन्नयन, नवीकरण, नवीनीकरण और कलाकृतियों को प्रदर्शन करने के लिए नई गैलरी स्थापित करना, वातानुकूलन और आधुनिक भंडारण प्रदर्शन, प्रकाश व्यवस्था और ऑडियो डिजिटल माध्यम से कलाकृतियां एवं पांडुलिपियों के बारे में जानकारी देना और जन सुविधाओं सुविधाएं विकसित करना आदि शामिल होंगे। और पुरातत्व संग्रहालय भवन निर्माण सहित कई नई भित्तिकाएं चौदह करोड़ रुपए की लागत से बनाई जाएंगी। और संग्रहालय को आने वाले दिनों में सरकार द्वारा चौदह करोड़ रुपए की लागत से आप देखिए संवारने चौदह करोड़ रुपए की लागत से संवारने का कार्य किया जाएगा। और इनमें संग्रहालय को अत्याधुनिक रूप से देने और संरक्षित प्रतिमाओं और आप देखेंगे प्रतिमाओं और अवशेषों को संरक्षित रखने का कार्य किए जाएंगे। पुरातत्व संग्रहालय में रखी पुरातात्विक धरोहर पांच लाख साल पुराना विश्व प्रसिद्ध हाथी मस्तिष्क और गेंडे का सींग, दरियाई घोड़े के दांत, जंगली भैंसों का जबड़ा और अन्य 200 जीवाश्म और अन्य अवशेषों को विभिन्न भित्तिकाओं में प्रदर्शित किया जाएगा। और इस संग्रहालय में भीमबेटका के पुरातात्विक उत्खनन में डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर द्वारा एकत्रित की एकत्रित आदि मानव द्वारा निर्मित बिस्तर औजारों को भी प्रदर्शित किया जाएगा।
और इस संग्रहालय में उज्जैन के राजा चंडप्रद्योत के काल में निर्मित लकड़ी की दीवार और बंदरगाह के अवशेष के रूप में गढ़कालिका क्षेत्र स्थित शिप्रा नदी के तट से प्राप्त दस लट्ठे जो कि छब्बीस सौ वर्ष पूर्व के हैं को भी प्रदर्शित किया जाएगा। इसके साथ ही उज्जैन के ग्रामीण क्षेत्रों में कायथा, महितपुर, आजाद नगर, रुनिजा, सोडंग, टकरावादा उत्खनन के साथ प्राप्त चार हजार वर्ष पुरानी पुरातात्विक सामग्री प्रदर्शित की जाएगी। इसके अलावा संग्रहालय में मौजूद दुर्लभ पिस्तर चार सौ बहत्तर प्रतिमाएं जो कि मौर्य काल से लेकर मराठा काल तक की हैं को भी नवनिर्मित भित्तिकाओं में प्रदर्शित कर संग्रहालय को समृद्ध बनाने की योजना बनाई गई है। प्रथम चरण में आप देखिए सात दशमलव पाँच करोड़ रुपए की लागत से भवन निर्माण, छह दशमलव पाँच करोड़ रुपए की लागत से इंटीरियर कार्य कराया जाएगा, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखें उन्नीस जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि उनके द्वारा पूर्व में की गई घोषणा के मुताबिक बाईस जनवरी को सिंगरौली में शासकीय मेडिकल कॉलेज भवन का शिलान्यास किया जाएगा। और विदित है कि सिंगरौली जिला ताप विद्युत केंद्रों और कोयला खनन परियोजनाओं के कारण प्रदेश का सर्वाधिक राजस्व देने वाला जिला है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि सिंगरौली में मेडिकल कॉलेज की मांग लंबे समय से की जा रही है थी और मेडिकल कॉलेज भवन का निर्माण ग्राम नौगढ़ में किया जा रहा है और इसके लिए 25 एकड़ जमीन आवंटित की गई है। भवन परिसर निर्माण के लिए दो सौ अड़तालीस करोड़ सत्ताईस लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। उन्होंने बताया कि इसको इसका निर्माण मेसर्स डीवी प्रोजेक्ट्स लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है और जो 19 दिसंबर 2024 तक पूरा होगा। और आप देखेंगे शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि मेडिकल कॉलेज बन जाने से यहाँ उपचार की व्यवस्था बेहतर होगी और सिंगरौली ही नहीं पूरे विंध्य क्षेत्र के विद्यार्थियों के डॉक्टर बनने का सपना भी पूरा होगा और जनजातीय बहुल अंचल के विद्यार्थी अपने घर के समीप रहकर मेडिकल की पढ़ाई कर सकेंगे और मेडिकल कॉलेज में विद्यार्थियों को शिक्षा देने के लिए वरिष्ठ डॉक्टरों, अनुभवी प्राध्यापकों की नियुक्ति होगी और उनके मेडिकल ज्ञान और दक्षता का लाभ भी सिंगरौली जिले को मिलेगा। क्या होगा? लाभ मिलेगा। अगली खबर की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ये आप देखिए 19 जनवरी 2023 को Madhya Pradesh power transmission company के कंपनी के अधीक्षण अभियंता एनपी गुप्ता ने बताया कि मध्य प्रदेश ट्रांसको कंपनी ने 220 के वी के दो नए सर्किट फीडर और लाइन की को ऊर्जीकृत करने में सफलता हासिल की है। और मध्य प्रदेश ट्रांसको कंपनी द्वारा 220 के भी सब स्टेशन बैरागढ़ भोपाल में 10 करोड़ पचासी लाख रुपए की लागत से निर्मित 220 के भी के दो नए सर्किट फीडर और लाइन को ऊर्जीकृत किया गया है। और जैसे बैरागढ़ जहां 400 के भी सब स्टेशन अष्टा से सीधा जुड़ गया है, वहीं 400 के भी सब स्टेशन भोपाल में से भी एक अतिरिक्त 220 के भी सर्किट बैरागढ़ में उपलब्ध होगा। और कंपनी के अधीक्षण अभियंता एनपी गुप्ता ने बताया कि कंपनी यह व्यवस्था करने के लिए सफल हुई है, क्योंकि कुछ समय पूर्व 400 के भी सब स्टेशन अष्टा में 315 के एम वी ए क्षमता का एक पावर ट्रांसफार्मर उज्जीवित किया गया था और जिसके मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी को सेंटर ग्रिड से अतिरिक्त बिजली मिल पाई है और इसका फायदा भोपाल को मिल पाया है। उन्होंने बताया कि 220 के वी सब स्टेशन बैरागढ़ में पहले 220 के वी की सप्लाई 400 के वी सब स्टेशन सूखी सेवनिया भोपाल में से और 220 के वी के दो सर्किटों के माध्यम से प्राप्त होगी होती थी। और आप देखते हैं कि एनपी गुप्ता ने बताया कि नए 220 के वी सर्किट के निर्माण से बैरागढ़ से जुड़े 132 के V IT park Eetkhedi Rohana Shyampur Kurawar Sehore Lalghati sub station को फायदा पहुंचेगा। और जहां आप देखेंगे कि 132 के वी वोल्टेज स्तर की गुणवत्तापूर्ण विद्युत का पोषण भी पारेषण भी हो सकेगा इससे। अच्छी बात है, सब कुछ अच्छी बातें हैं, बस याद रखना है। 20 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल स्थित सभागार में स्वास्थ्य सुरक्षा में सहयोगी पुस्तक वेलोपैथी माय नेचुरल हीलर का विमोचन किया था। और याद रहे, वेलोपैथी माय नेचुरल हीलर पुस्तक के लेखक रतलाम जिले के नेचुरोपैथी थेरेपिस्ट डॉक्टर संतोष गुप्ता हैं। पुस्तक वेलोपैथी का मुख्य उद्देश्य आधुनिक जीवन शैली के साथ समाज को स्वास्थ्य सुरक्षा की ओर अग्रसर करना है। इस पुस्तक का प्रयास यह होगा कि मॉडर्न मेडिसिन का प्रयोग किए बिना व्यक्ति अपनी स्वास्थ्य सुरक्षा में आत्मनिर्भर बन सके। और सात अध्यायों में विभाजित इस पुस्तक में जीवन शैली के तीन आयाम, फूड, उठने बैठने के तरीके और माइंड पर जानकारी दी गई है। और आप देखिए इसमें वेलोपैथी के सिद्धांत, शरीर के नियम, बीमारियों और उनकी सुरक्षा, आहार पोषण के सिद्धांत, कोलेस्ट्रॉल नियंत्रण, एलर्जिक फूड और जीवन शैली पर चित्रों और सरल भाषा में मार्गदर्शन उपलब्ध कराया गया है। इसमें ये भी देखने को मिलेगा। आगे आप देखेंगे 20 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के पर्यटन और संस्कृति एवं टूरिज्म बोर्ड के प्रमुख सचिव प्रबंध संचालक शिवशेखर गोपला गुप्ता ने शुक्ला ने बताया कि पांच दिवसीय गांधी सागर फ्लोटिंग फेस्टिवल प्रदेश के मंदसौर जिले में एक फरवरी से आयोजित किया जाएगा। और पर्यटन और संस्कृति एवं टूरिज्म बोर्ड के प्रमुख सचिव और प्रबंध संचालक शिवशेखर शुक्ला ने बताया कि मंदसौर में आने वाले पर्यटकों को एक अनूठा ग्लेफिंग और एडवेंचर एक्टिविटीज का अनुभव देने वाला यह अद्वितीय और और अपनी तरह का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल है, जिसमें लैंड, एयर और वाटर बेस्ड एडवेंचर एक्टिविटीज रहेगी। यह महोत्सव पाँच फरवरी तक चलेगा। इसके बाद तीन माह तक पर्यटकों के लिए टेंट सिटी ग्लेपिंग और छह माह तक एडवेंचर एक्टिविटीज जारी रहेगी और पर्यटकों के रिस्पॉन्स पर इसे बढ़ाया जा सकेगा। शिवशेखर शुक्ला ने बताया कि गांधी सागर फ्लोटिंग के फेस्टिवल प्रकृति प्रेमियों और साहसी लोगों के लिए एक शानदार त्यौहार है, जो उन्हें शहर की हलचल से दूर प्राकृतिक परिवेश में ले जाता है। फ्लोटिंग फेस्टिवल में floating stage, floating market, boat spa, boat safari, live संगीत और आप देखिए अन्न का भी आयोजन होगा। इसके अलावा गांधी सागर जलाशय के पास कई रोमांचक साहसिक गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा। और गांधी सागर फ्लोटिंग फेस्टिवल में प्रत्येक लग्जरी टेंट को प्रीमियम को प्रीमियम सुविधा सुविधाएं, मनोरंजन, मनोरम स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यंजनों, इंडोर स्पोर्ट्स सम्मेलन सुविधाओं की आरामदायक प्रवास सुनिश्चित करने के लिए सावधानीपूर्वक डिजाइन किया गया है। प्रकृति आधारित शिल्प के बारे में लोगों को जानकारी के लिए और क्षेत्र में विभिन्न प्रकार की कार्यशालाएं आयोजित की जाएंगी या पर्यावरण के अनुकूल शिल्प कौशल के बारे में जागरूकता और समझ को बढ़ावा देने का एक शानदार तरीका भी होगा। और याद रहे, गांधी सागर फ्लोटिंग फेस्टिवल मध्य प्रदेश के पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने और रोजगार की नई संभावनाएं पैदा करने के लिए शुरुआती दस साल की पहल है। और शिवशेखर ने बताया कि इस परियोजना का उद्देश्य राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों पर्यटकों को आकर्षित करना है, जिससे यह जिससे उन्हें मध्य प्रदेश के विभिन्न आकर्षणों का अनुभव करने का मौका मिले। और राज्य के भीतर कई गंतव्यों की खोज की जा रही है, जिनमें सफल पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित होने की क्षमता भी है। याद देखिए, पर्यटन क्षेत्र मध्य प्रदेश में भी बहुत संभावना है और आप देखते हैं कि बहुत इसका फायदा भी मिलेगा, इसमें कोई दोहराई नहीं है। ठीक है, अगली खबर है आपके सामने। 22 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के सतना के मझवा मझगवा के एसडीएम पीएस त्रिपाठी ने बताया कि भगवान राम की तपोभूमि धर्मनगरी चित्रकूट के मध्य प्रदेश क्षेत्र में गुप्त गोदावरी के समीप आप देखेंगे कि तीसरी गुफा नजर आई है और जल्द ही पुरातत्व विभाग की टीम को बुलाकर जानकारी कराई जाएगी। और एसडीएम ने बताया कि गुफा की लंबाई लगभग 25 फीट व चौड़ाई डेढ़ मीटर है और अंधेरा होने के चलते मझवा के एसडीएम बकाई अधिकारियों की टीम महज 12 फीट अंदर ही जा सकी है और अंधे अंधेरे की वजह से अधिकारी आधी दूरी तक ही पहुंच सके। और पुराने काल में चित्रकूट धर्मनगरी खुद के ऐतिहासिक महत्व को सजे हुए है और धर्मनगरी की प्राकृतिक पहाड़ियों के कंदराओं और गुफाओं के साधु संत तपस्या में लीन है और जिनके आप देखें दर्शन बेहद दुर्लभ होते हैं। धर्मनगरी के तमाम ऐसे रहस्य हैं जो अब तक पहुंच से दूर बने हुए हैं। और आपको बता दूं, चित्रकूट आपका कुछ हिस्सा आप देखिए उत्तर प्रदेश में भी पड़ता है इसका, ठीक है, और सतना जिले में पड़ता है। मेहर आप लोगों ने देखा होगा, गए भी होंगे। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये तेईस जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि मध्य प्रदेश प्रदेश के सभी चौसठ हजार सौ मतदाता केंद्रों पर 25 जनवरी को तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और आपको मालूम होगा कि देखिए, भारतीय निर्वाचन आयोग जो संवैधानिक संस्था है, जो आपके विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव की देखभाल करता है। इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 में और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन इसके पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। और जो आपके राज्यों में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, सरपंच, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके आप देखते हैं इनके लिए हर राज्य में चुनाव आयोग होता है। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल की मुख्य अतिथि में भोपाल के Kushabhau Thackeray international convention centre में राज्य स्तरीय कार्यक्रम तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस आयोजित किया जाएगा। और तेरहवें राष्ट्रीय मतदाता दिवस के कार्यक्रम प्रदेश के सभी बावन जिले में किए जाएंगे और साथ ही प्रदेश के सभी शैक्षणिक संस्थाओं में अध्ययनरत विद्यार्थियों और शासकीय कार्यालयों में कार्यरत अधिकारी कर्मचारी को मतदाता शपथ दिलाई जाएगी। और मतदाता जागरूक बने, लेकिन जागरूक बनते कहाँ है?
राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम में राज्यपाल पटेल द्वारा निर्वाचन में उत्कृष्ट कार्य करने वाले जिला निर्वाचन अधिकारी, उप जिला निर्वाचन अधिकारी, निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी, निर्वाचक पर्यवेक्षक और बूथ लेवल अधिकारी को प्रशस्ति पत्र और मोमेंटो प्रदान कर सम्मानित किया जाएगा। और राष्ट्रीय राज, राष्ट्रीय राज्य मतदाता दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम में उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए प्रथम आम चुनाव से लेकर 2018-19 में हुए निर्वाचन निर्वाचनों में मतदाताओं और निर्वाचन प्रक्रियाओं में प्रयुक्त प्रयुक्त विभिन्न सामग्री के दुर्लभ चित्रों की प्रदर्शनी भी लगाई जाएगी। और भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा स्वीप गतिविधि के तहत राष्ट्रीय स्तर पर मतदाता जागरूकता को लेकर प्रतियोगिता कराई गई है। निबंध, स्लोगन, गीत, पोस्टर सहित अन्य प्रतियोगिताएं हुई हैं। देश भर में प्रदेश के 27 प्रतिभागी विजेता बने हैं। और फिर आप देखिए राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर भोपाल में राज्य स्तरीय कार्यक्रम में राज्यपाल मंगूभाई पटेल द्वारा विजेताओं को पुरस्कृत किया जाएगा और प्रतिभागियों को प्रमाण पत्र के साथ अवार्ड अवार्ड के रूप में नगद राशि प्रदान की जाएगी। और याद रहे तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस इस बार वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालने हम थीम के पर मनाया जाएगा। और आप देखते हैं कि भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय मतदाता दिवस में पर मैं भारत हूं गीत का शुभारंभ किया जाएगा। मतदाता को दो दिन वाली सुविधाएं, मतदान केंद्रों पर मिलने वाली न्यूनतम सुविधाओं सहित मतदाता को डाक मतपत्र, EVM, VVPAT, motor voter helpline app और नैतिक मतदान के बारे में भी कार्यक्रम में जानकारी दी जाएगी कि भाई वोट डालने जाएं, जागरूक बने, अच्छी तरह से वोट डालें। तेईस अगली खबर तेईस जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित सांची की सांची की विद्युत आवश्यकताओं की पूर्ति और बिजली आपूर्ति में आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। और आप देखेंगे कि याद रहे सांची रायसेन जिले में स्थित एक छोटा सा कस्बा है जो स्तूप और बौद्ध धर्म बौद्ध तीर्थ स्थल के लिए विख्यात है। और सांची में शिविर के माध्यम से उपभोक्ताओं को अपने परिसर में सोलर रूफ टॉप लगवाने का आह्वान किया गया है। और सोलर रूफ टॉप के लाभ के बारे में बताते हुए ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। और सांची में सौर ऊर्जा के माध्यम से तीन तीन मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा और इससे सांची बिजली आपूर्ति में आत्मनिर्भर होने के साथ ही अगले पाँच वर्षों की विद्युत आवश्यकताओं की पूर्ति सौर ऊर्जा से सुनिश्चित होगी। और सांची में सौर street light, garden light, street light, high mast light, सौर पेयजल कियोस्क, लोक परिवहन के लिए बैटरी चलित ई रिक्शा, चार्जिंग स्टेशन, अक्षय ऊर्जा आधारित संयंत्र, विंड टरबाइन एवं पेजो इलेक्ट्रिक जनरेटर्स स्थापना के कार्य भी किए जाएंगे इसमें। अच्छी बात है, क्या है, अच्छी बात है। आगे आप देखिए तेईस जनवरी 2023 को केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने मध्य प्रदेश के ओरछा में 6800 करोड़ रुपए की लागत वाली 550 किलोमीटर की कुल लंबाई वाली 18 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का उद्घाटन किया है। और इस अवसर पर केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मंत्री ने कहा है कि बेतवा में छह सौ पैंसठ मीटर लंबे पुल का निर्माण 25 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है। दो लेन पेव्ड शोल्डर ब्रिज और फुटपाथ के निर्माण के साथ ओरछा झांसी टीकमगढ़ की कनेक्टिविटी में भी सुधार आ जाएगा। आप लोग बह गए होंगे ओरछा में, तो आप देखिए पुराने समय का एक पुल था और जिसमें आप देखते हैं बरसात के समय रुक जाता था, क्योंकि बरसात में आप देखिए पानी ऊपर जाने लगता था, तो वहीं पुल बनाया जा रहा है। पवई ओरछा हरपालपुर कैथी पडरिया कला पटना तमौली जस्सो नागौर और सागर लिंक रोड बाईपास के निर्माण से नगर में यातायात का दबाव कम होगा। और सागर ग्रीनफील्ड लिंक मार्ग से भोपाल से कानपुर की दूरी मोहरी से समाई घाट और चौक होते हुए मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश तक 21 किलोमीटर कम हो जाएगी। और गडकरी साहब ने कहा है कि सीमा तक चार लेन चौड़ा करने से यात्रा के समय में भारी कमी आ जाएगी। और सागर शहर, छतरपुर शहर, गढ़ा कोटा में फ्लाईओवर के निर्माण से ट्रैफिक जाम की समस्या के समाधान भी हो जाएगा। और प्रदेश के पर्यटक स्थलों ओरछा, खजुराहो, पन्ना, चित्रकूट, टीकमगढ़, सांची तक पहुंचने के लिए कनेक्टिविटी सेल हो जाएगी। और उन्होंने कहा है कि भोपाल कानपुर कानपुर आर्थिक गलियारे के निर्माण से सीमेंट और खनिज अवयवों का परिवहन हो सरल हो जाएगा, लॉजिस्टिक्स से लागत कम हो जाएगी। और इस गलियारे के निर्माण के साथ भोपाल से कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी का संपर्क अच्छा हो जाएगा। और टीकमगढ़ से ओरछा ओरछा तक पेव्ड शोल्डर के साथ दो लेन सड़क के निर्माण से यातायात सुरक्षित हो जाएगा। और इस कार्यक्रम में गडकरी ने 200 कितना 2000 करोड़ रुपए की लागत से बमीठा से सतना तक 105 किलोमीटर लंबी वाली चार लेन की ग्रीनफील्ड सड़क के निर्माण की भी घोषणा की है। और इस मार्ग के निर्माण के साथ आप देखिए टीकमगढ़, पन्ना, छतरपुर, खजुराहो, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, इससे ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इस चार जनवरी 2023 को मुख्यमंत्री चौबीस जनवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में महिला स्वयं सहायता समूह को तीन लाख रुपए तक के बैंक ऋण पर अतिरिक्त दो प्रतिशत ब्याज की प्रतिपूर्ति किए जाने सहित कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। क्या लिए गए हैं? महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और प्रदेश में संचालित मध्य प्रदेश दीनदयाल अंत्योदय योजना, राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और शहरी आजीविका मिशन के अंतर्गत गठित महिला स्व सहायता समूहों को अतिरिक्त आजीविका के अवसर उपलब्ध कराने के लिए राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और शहरी आजीविका मिशन में सभी जिलों में उन्हीं महिला स्व सहायता समूहों को यह प्रतिपूर्ति की जाएगी। और जिन राज्य शासन और केंद्र शासन से तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान प्रदान किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में शहरी क्षेत्र की अधोसंरचना और अन्य विकास कार्यों के लिए मुख्यमंत्री नगर नगरीय क्षेत्रों अधोसंरचना निर्माण योजना के अंतर्गत दो वर्षों के लिए 2022-23 और 24-23-24 के लिए 800 करोड़ रुपए 800 करोड़ रुपए की रुपए की स्वीकृति दिए जाने और आवश्यक बजट प्रावधान किए जाने का निर्णय लिया है। और मंत्रिपरिषद द्वारा चिकित्सा महाविद्यालय सागर से में पचासी पीजी सीट वृद्धि के लिए 101 करोड़ रुपए छियालीस लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की गई है। चिकित्सा महाविद्यालय सागर के विभिन्न विभागों में पीजी सीट की वृद्धि से प्रदेश को प्रतिवर्ष अतिरिक्त संख्या में विषय विशेषज्ञ चिकित्सा चिकित्सक उपलब्ध हो सकेंगे। और मंत्रिपरिषद द्वारा जनजातीय वर्ग के विद्यार्थियों को उच्च गुणवत्ता की शिक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से विभाग के विशिष्ट आवासीय विद्यालयों, कन्या शिक्षा परिषद और आदर्श आवासीय विद्यालयों के निजी सहभागिता से संचालन के लिए मार्गदर्शी सिद्धांतों का अनुमोदन भी किया गया है। और मंत्रिपरिषद द्वारा संविदा शाला शिक्षक को प्राथमिक शिक्षक, प्रयोगशाला शिक्षक से प्रतिस्थापित करने का निर्णय भी लिया गया है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये आप देखेंगे 24 जनवरी 2023 को भोपाल में राष्ट्रीय ग्रामीण एवं कृषि विकास बैंक नाबार्ड के मध्य प्रदेश क्षेत्रीय कार्यालय ने राज्य ऋण संगोष्ठी 2024 23-24 में बताया कि नाबार्ड मध्य प्रदेश के विकास को गति देने के लिए 2023-24 के लिए प्राथमिक प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रों में दो लाख अंठावन हजार पाँच सौ अंठानवे करोड़ रुपए का ऋण उपलब्ध कराएगा और यह पिछले वर्ष की तुलना में लगभग छह दशमलव तैंतालीस प्रतिशत है। नाबार्ड के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, इसके बारे में जरूर आप लोग याद रखिएगा। इसे National Bank for Agriculture and Rural Development कहते हैं। इसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में हुई थी और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। दो लाख अंठावन हजार पाँच सौ अंठानवे करोड़ रुपए की ऋण संभावना संभाव्यता में कृषि के लिए एक लाख अस्सी हजार एक सौ साठ करोड़ रुपए और एमएसएमई के लिए पैंसठ हजार आठ सौ बत्तीस करोड़ रुपए, अन्य प्राथमिकताओं वाले क्षेत्रों के लिए बारह हजार छह सौ छह करोड़ रुपए की ऋण शामिल है। और मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने संगोष्ठी में कहा है कि नाबार्ड के इस महत्वपूर्ण सहयोग से किसान उद्यमों से जुड़े कामगारों और राज्य की पूर्ण अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और देश के पाँच ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को हासिल करने में मध्य प्रदेश के 550 बिलियन डॉलर के योगदान के लक्ष्य को हासिल करने में मदद मिलेगी। और संगोष्ठी में वित्त मंत्री ने राज्य फोकस पेपर 2022, 24, 23, 24 तथा 550 मिलियन बिलियन कितना 550 बिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था के लिए मध्य प्रदेश में कृषि ऋण प्रमुख मुद्दे पुस्तिका का विमोचन भी किया है। कार्यक्रम में राज्य के सराहनीय प्रदर्शन करने वाले बैंकों को सम्मानित भी किया गया है। और याद रहे, भारत सरकार की प्राथमिकताओं को ध्यान में रखते हुए ऋण आकलन में कृषि कृषि एमएसएमई और सभी प्राथमिकताओं वाले क्षेत्र की हिस्सेदारी क्रमशः सत्तर प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत आंकी गई है। और नाबार्ड के सहयोग से जल संसाधन, कृषि मशीनीकरण, बंजर भूमि विकास, पशुपालन, मछली पालन, भंडार गृह निर्माण, खाद्य प्रसंस्करण, नवकरणीय ऊर्जा क्षेत्रों जैसे में सकारात्मक परिवर्तन होगा, इससे ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये 25 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर 2023 के लिए देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है और इनमें मध्य प्रदेश के चार विभूतियों को पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। ये उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए थे वर्ष 2023 के लिए राष्ट्रपति ने तीन देव मामलों एक ध्रुव मामले में पुरस्कार को एक रूप में गिना जाता है, सहित 106 पद्म पुरस्कारों प्रदान किए जाने की मंजूरी की है। इस सूची में आप देखें छह पद्म विभूषण है, नौ पद्म भूषण है और इक्यानवे आप देखिए पद्मश्री पुरस्कार दिए जाते हैं। पुरस्कार वालों की सूची में आप देखिए उन्नीस महिलाएं भी हैं, उन्नीस महिलाएं। विदेशी एनआईए और पीआईए श्रेणी की सीओसीआई की श्रेणी में दो व्यक्ति और सात लोगों को मरने के बाद ये पुरस्कार दिया गया है। और पद्म पुरस्कार के लिए चयनित मध्य प्रदेश की चार विभूतियों में श्रीमती जोदैया बाई, डॉक्टर मुनीश्वर चंदावर और श्री रमेश परमार और श्रीमती शांति परमार संयुक्त रूप से इन्हें शामिल दिया गया है। ठीक है, इन चार नाम आप लोगों को याद रखना है। जनजातीय कला को संरक्षित कर अंतर्राष्ट्रीय पहचान करने के लिए उमरिया की बेगा जनजातीय कलाकार जोदैया बाई को कला के क्षेत्र में और चिकित्सा को सेवा का अटल संकल्प बनाकर मानव कल्याण को नई दिशा देने वाले जबलपुर के मेडिसिन डॉक्टर मुनीश्वर चंदावर को मेडिसिन के क्षेत्र में और झाबुआ के कलाकार रमेश परमार और शांति परमार को संयुक्त रूप से कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है। और देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में पद्म पुरस्कार शामिल है। पद्म पुरस्कार तीन श्रेणियों में पद्म भूषण, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री के रूप में प्रदान किए जाते हैं। प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस के अवसर पर यह पुरस्कार की घोषणा की जाती है। और यह पुरस्कार कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान, इंजीनियरिंग, व्यापार, उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेल, सिविल सेवा आदि जैसे विभिन्न विषयों और गतिविधियों के क्षेत्र में दिए जाते हैं। और असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए पद्म विभूषण, उच्च स्तर की विशेष सेवाओं के लिए पद्म भूषण और किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया जाता है। और ये पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति द्वारा औपचारिक समारोह में प्रदान किए जाते हैं, जो आमतौर पर आप देखें हर साल मार्च अप्रैल के आसपास राष्ट्रपति भवन में आयोजित किए जाते हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखिए 26 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने गणतंत्र दिवस के अवसर पर गणतंत्र का उत्सव लोक रंग का शुभारंभ किया है। उन्होंने उत्सव में साहित्यकारों को राष्ट्रीय सम्मान से विभूषित किया और गणतंत्र दिवस समारोह के विजेताओं को पुरस्कार भी दिए हैं। याद रहे रमेंद्र भवन परिसर भोपाल में 30 जनवरी तक लोकरंग उत्सव मनाया जाएगा। और भोपाल में लोकरंग के केंद्र में विमुक्त और घुमंतु विषय विषय को रखा गया है। लोकरंग में यूक्रेन, यूके, इजिप्ट के साथ देश के बारह राज्यों के लोक नृत्य की प्रस्तुतियां होंगी। और लोकरंग में राजस्थान समुदाय के कालबेलिया समुदाय के जीवन पर एकग चरेविति सम, समवेत नृत्य नाटिका की प्रस्तुति हुई है। इसमें कालबेलिया समुदाय की जीवन परंपरा संस्कृति को दिखाया गया है। और लोकरंग उत्सव में विभिन्न शिल्प माध्यमों के शिल्पों का मेला, हुनर, कलात्मक दीपकों की प्रदर्शनी, अभ्यर्थना, कला और संस्कृति विषयक पुस्तकों का पुस्तक मेला, देशज व्यंजन, स्वाद व्यंजन प्रदर्शनी, गायन प्रस्तुति पर लोक राग आदि मुख्य आकर्षण है। और आप देखिए इस अवसर पर राज्यपाल मंगूभाई पटेल और प्रदेश की संस्कृति, पर्यटन, धार्मिक न्यास और धर्मस्व मंत्री ऊर्जा ठाकुर ने उषा ठाकुर ने साहित्यकारों को राष्ट्रीय सम्मान से विभूषित किया है। और राष्ट्रीय कवि सम्मान 2021 में हिंदी क्षेत्र में सुदीर्घ उत्कृष्ट सृजनात्मक अवदान के लिए डॉक्टर श्याम सुंदर दुबे को मिला है 2021 का राष्ट्रीय कवि सम्मान। राष्ट्रीय मैथिली शरण गुप्त सम्मान 2021 से हिंदी साहित्य के शोध परक लेखन उत्कृष्ट सृजनात्मक दूर सुदीर्घ अवदान के लिए डॉक्टर सदानंद प्रसाद गुप्त को दिया गया है। और राष्ट्रीय शरद जोशी सम्मान वर्ष 2021 से ललित निबंध के क्षेत्र में प्रासंगिक अध्ययन परक अभिव्यक्ति के लिए डॉक्टर श्री राम परिहार को विभूषित किया गया है। और राष्ट्रीय इकबाल सम्मान वर्ष 2021 डॉक्टर सैयद तकी हसन अभिधि की अनुपस्थिति में उनके प्रतिनिधि को प्रदान किया गया है। और आप देखिए राष्ट्रीय नानाजी देशमुख बर देशमुख सम्मान 2021 से जनजातीय कल्याण केंद्र महाकौशल बरगांव डिंडोरी को समाज सेवा के क्षेत्र में बुनियादी और सार्थक सरोकार को केंद्र में रखकर किए जा रहे व्यवहारिक कार्यों के लिए दिया गया है। राज्यपाल और मंत्री उषा ठाकुर ने संस्कृति विभाग के एमपी कल्चरल कल्चर ऐप का शुभारंभ किया है और एमपी कल्चर ऐप में संस्कृति विभाग के आयोजनों की जानकारी मिलेगी और कार्यक्रम की लाइव लिंक भी ऐप में उपलब्ध रहेगी। साथ ही प्रदेश की विभिन्न कला विधाओं की जानकारी भी ऐप से प्राप्त हो सकेगी। और राज्यपाल पटेल और मंत्री उषा ठाकुर ने गणतंत्र दिवस परेड, लोकनृत्य, सांस्कृतिक प्रस्तुतियाँ और झांकियों के विजेताओं को ट्रॉफी और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया है। और झांकियों में आप देखिए पहला स्थान जेल विभाग, दूसरा स्थान पर्यटन विभाग, तीसरा स्थान वन विभाग ने प्राप्त किया है। सैन्य दलों की श्रेणी में पहला स्थान हॉक फोर्स, दूसरा विशेष सशक्त बल, तीसरा आप देखें एसटीएफ प्लाटून को प्रदान किया गया है। सैन्य दल की श्रेणी में पहला स्थान भू भूतपूर्व सैनिक, दूसरा एनसीसी एयर विंग, तीसरा स्थान संयुक्त रूप से senior division NCC army wing girls और एनसीसी नेवल विंग को प्रदान किया गया है। और विद्यालयों में पहला स्थान शासकीय नवीन उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, दूसरा हेमा उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भेल और तीसरा स्थान मानसरोवर पब्लिक स्कूल को प्राप्त है। लोक नृत्य सांस्कृतिक प्रस्तुतियों में पहला स्थान भील भगोरिया जनजातीय लोक नृत्य, दूसरा स्थान आप देखिए कोरकू थाटिया लोक नृत्य और तीसरा आप देखें गुदुम गुदुम बाजा लोक नृत्य को मिला है इसमें। अगली खबर आप देखेंगे 27 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया कि मुख्यमंत्री पशुपालन विकास योजना में प्रदेश की मूल गौवंशीय नस्ल और भारतीय उन्नत नस्ल की दुधारू गायों के लिए पुरस्कार योजना लागू की जा रही है। और पशुपालन मंत्री ने बताया कि प्रदेश देश प्रदेश की देसी नस्लों के गोपा गोपालन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से शुरू की गई योजना में 1 से 15 फरवरी तक प्रदेश की मूल और भारतीय उन्नत नस्ल की गायों की प्रतियोगिताओं होंगी और इस प्रतियोगिता में 201 जिला स्तरीय पुरस्कार दिए जाएंगे, जो 45 मध्य प्रदेश के मूल गौवंशीय और एक सौ छप्पन भारतीय उन्नत नस्ल की गायों के लिए होंगे। इसके अलावा छह राज्य स्तरीय पुरस्कार भी दिए जाएंगे। और प्रदेश की गौ मूल गौवंशीय और भारतीय उन्नत नस्ल की दुधारू गायों की प्रतियोगिता जिलों में अलग अलग की जाएगी। और प्रदेश की मूल गौवंशीय नस्ल प्रतियोगिता पंद्रह जिलों आगर मालवा, शाजापुर, राजगढ़, उज्जैन, इंदौर, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, बड़वानी, धार, दमोह, पन्ना, टीकमगढ़, छतरपुर और निवाड़ी में की जाएगी।
और मालवी नस्ल की गायों की प्रतियोगिता जिला आगर मालवा, शाजापुर, राजगढ़, उज्जैन, इंदौर में और निवाड़ी नस्ल की जिला खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, बड़वानी, धार और कैन कथा नस्ल की प्रतियोगिता जिला दमोह, पन्ना, टीकमगढ़, छतरपुर, निवाड़ी जिले में होगी। और पशु पालन मंत्री ने बताया कि प्रदेश की मूल गौवंश नस्ल मालवी, निवाड़ी और कैन कथा गाय का प्रतिदिन दुग्ध उत्पादन चार लीटर अधिक और अधिक और भारतीय गाय का छह लीटर या उससे अधिक होना चाहिए। भारतीय उन्नत नस्ल गाय प्रतियोगिता सभी बावन जिलों में होगी। अधिक दूध देने वाली गाय गायों के पशुपालकों को पुरस्कार दिए जाएंगे। दोनों प्रतियोगिता में जिला स्तरीय प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार क्रमशः इक्यावन हजार, इक्कीस हजार और ग्यारह हजार रुपये दिए जाएंगे। और इसी इस, इसी तरह राज्य स्तरीय पुरस्कार में आप देखिए क्रमशः दो लाख, एक लाख रुपये और पचास हजार रुपये का पुरस्कार होगा। और तीनों पुरस्कारों के अलावा शेष प्रतियोगिता गायों को प्रमाण पत्र प्रदान किए जाएंगे। और पुरस्कार प्राप्त समस्त पशुपालकों की की सूची में मैं गायों की नस्ल और दुग्ध उत्पादन ब्यौरे के साथ विभागीय वेबसाइट पर उपलब्ध होगी इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये 28 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नर्मदापुरम होशंगाबाद जिले में नर्मदा जयंती और नर्मदापुरम के गौरव दिवस पर लाडली लक्ष्मी योजना की तरह प्रदेश में लाडली बहना योजना शुरू किए जाने की घोषणा की है। और इस इसमें आप देखेंगे इस योजना में सभी वर्गों की गरीब बहनों को प्रति माह एक हजार रुपये मिलेंगे। यदि उन्हें अन्य योजनाओं का लाभ मिल रहा है तो वह पूर्वता मिलता रहेगा। इस योजना में पांच वर्षों में अनुमानित साठ हजार करोड़ रुपये खर्च होंगे। मुख्यमंत्री ने लाडली बहना योजना प्रदेश की बहनों की जिंदगी को और बेहतर बनाएगी और प्रदेश की महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त होंगी। और आप देखेंगे कि इस गौरव दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री ने नर्मदापुरम जिले को अनेक विकास कार्यों की सौगात देते हुए श्री महाकाल लोक की तर्ज पर नर्मदापुरम लोक और नर्मदा कॉरिडोर बनाने की घोषणा की है। साथ ही यहाँ आधुनिक बस स्टैंड भी बनाया जाएगा। और नर्मदा जयंती और गौरव दिवस पर मुख्यमंत्री ने विकास कार्यों का जल मंच से वर्चुअली भूमि पूजन और लोकार्पण किया है। इसमें प्रमुख रूप से ग्यारह करोड़ छब्बीस लाख रुपए की लागत से निर्मित नवीन आयुक्त नर्मदापुरम के भवन का लोकार्पण, एक करोड़ संतानवे लाख रुपए की लागत राशि से रामलीला मैदान के उन्नयन उन, राम उन्नयन और दो करोड़ रुपए की लागत से मुख्यमंत्री अधोसंरचना और विभिन्न विकास कार्यों और पांच करोड़ तिरपन लाख रुपए की लागत वाली नगर के ऑडिटोरियम का वर्चुअल भूमि पूजन होगा। ठीक है, ये भी याद रख, योजनाओं के बारे में आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। और आपको मालूम रहता है तो आपके आस पड़ोस में जो लोग रह रहे हैं, जो इसके योग्यता है, जिनके पास इस योजना को प्राप्त करने की, उन्हें बताया करिएगा। इसमें आप देखिए तेईस से साठ साल की जो महिलाएं होती हैं उन्हें दिया जाएगा, जिनकी शादी हो चुकी है। ठीक है, तो उन्हें आप लोग फॉर्म भर रहे होंगे तो भरवा दीजिए आगे। अगली खबर आप देखेंगे, ये आपकी 28 जनवरी 2023 को गैर सरकारी संगठन youth exchange for change project की प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर आभा शर्मा ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय youth exchange for change project international project में भारत की चार युवतियों का चयन हुआ है, जिसमें से दो युवतियां मध्य प्रदेश की हैं।
और इसमें आप देखें इस अवसर पर प्रोजेक्ट को कोऑर्डिनेटर आभा शर्मा ने बताया कि youth exchange for change project international project है। इसमें भारत की ओर की चार युवतियों का चयन हुआ है और जिनमें से आप देखिए दो युवतियां मध्य प्रदेश के पन्ना जिले की महंदा ग्राम की सोनाली विश्वकर्मा और गुना की वर्षा जाटव हैं। आभा शर्मा ने बताया कि youth exchange for change project के में मध्य प्रदेश के पन्ना जिले के महिंद्रा ग्राम की सोनाली विश्वकर्मा और गुना की वर्षा जाटव का चयन हुआ है। और अन्य दो युवतियां खुशबू और काजल कनौजिया उत्तर प्रदेश के बनारस जिले की हैं। ये चारों युवतियां इस प्रोजेक्ट के तहत भारत को रिप्रेजेंट कर रही हैं। और इस प्रोजेक्ट का कोलोबोरेशन भारत में कार्यरत संस्था मिलान फाउंडेशन और नेपाल में कार्यरत संस्था पीआरसी के साथ है। और इस प्रोजेक्ट के माध्यम से युवतियां यूथ की आवाज़ को विश्व स्तर पर पहुंचाएंगी। तो अच्छी पहल है। अगली खबर 30 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश में 17 अति उच्च दाब सब स्टेशन बनाने के लिए मध्य प्रदेश पावर मैनेजमेंट कंपनी और मेसर्स मेगा इंजीनियर इंजीनियरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड के बीच टीएसए ट्रांसमिशन सर्विस एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर हुए हैं। और इसमें आप देखिए इसके पहले मध्य प्रदेश शासन द्वारा नियुक्त बिड प्रोसेस को कोऑर्डिनेटर RECPDCL ने टेंडर प्रक्रिया पूरी करने के बाद न्यूनतम बिडर मेसर्स मेघा इंजीनियरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड है हैदराबाद को P S P A share purchase agreement हस्ताक्षर किएगा। और मुख्य अभियंता संजय कुलश्रेष्ठ ने बताया कि TBCB TBCB tariff based competitive bidding में न्यूनतम रहते रहते हुए Messrs Megha engineering and infrastructure limited ने मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के लिए सत्रह अति उच्च दाब के सब स्टेशन बनाने का यह कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया है। और सत्रह अति उच्च दाब के सब स्टेशन में 400 केवी का एक और 220 केवी के तीन और 132 केवी के आप देखिए तेरह सब स्टेशन शामिल हैं। इनमें से मध्य प्रदेश के 10 और पश्चिम क्षेत्र के सब सब सात सब स्टेशन शामिल हैं। और Messrs Megha engineer and infrastructure limited को उनसठ दौर की ई रिकर्व रिवर्स ऑक्शन प्रक्रिया के बाद यह टेंडर मिला है। Adani transmission limited, power grid corporation of India, Tata power company limited, Techno electric और इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड अंतिम दौर की टेंडर प्रक्रिया में शामिल हैं। और इस पैकेज में आप देखिए भोपाल के औद्योगिक क्षेत्र मंडी द्वीप में प्रदेश का पहला 400 केवी GIS sub station, Bhopal में ही 132 33 केवी का दूसरा GIS sub station HOD और भोपाल क्षेत्र में होशंगाबाद जिले के बिसोनी कला, बैतूल जिले के साहेपुरा में 220 केवी का और राजगढ़ जिले के छापीहेड़ा और हरदा जिले के सुदालपुर, रायसेन जिले के पठारी और बाड़ी, सीहोर जिले के जावर जोड़, अशोकनगर जिले के सेमराहट में 132 केवी के सब स्टेशन, धार जिले के पीथमपुर में 132 ऑब्लिक आप देखेंगे 33 केवी का जीआईएस सब स्टेशन और खरगोन जिले में आप देखेंगे 220 केवी के सब स्टेशन, उज्जैन जिले के भाट पचलाना और खरगोन जिले के पीपल गांव, रतलाम जिले के आप देखेंगे धोदर देवास जिले के चोबराधीर, अलीराजपुर जिले के अम्ब अमजा में एक सौ बत्तीस तैंतीस के केवी के सब स्टेशन बनाए जाएंगे और निर्माण करने के बाद इन सब स्टेशनों का संचालन पैंतीस वर्ष के लिए Messrs Megha engineering and infrastructure limited द्वारा किया जाएगा। अच्छी पहल, अच्छी बातें हैं, गलत क्या है। अगली खबर 30 जनवरी 2023 को पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का भोपाल के तात्या टोपे स्टेडियम में रंगारंग आगाज हुआ और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर, राज्य की खेल मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया की मौजूदगी में इन खेलों का उद्घाटन किया। भोपाल के जो तात्या टोपे स्टेडियम है ना भोपाल में, वहीं है। मध्य प्रदेश की मेजबानी में मध्य प्रदेश में पहली पहली बार हो रहे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में तेरह दिन तक तेईस आयोजनों स्थलों पर 6000 खिलाड़ियों ने 27 खेलों में अपनी प्रतिभा की चमक बिखेरी है। यह खेल राज्य के आठ शहरों भोपाल, जबलपुर, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, मंडला, बालाघाट, खरगोन में आयोजित होंगे। साइकिलिंग का आयोजन नई दिल्ली के IG stadium IG stadium velodrome में होगा। भोपाल में एथलेटिक्स, कुश्ती, boxing, shooting, water sports, kayaking, canoeing और रोइंग, वॉलीबॉल और जूडो के मुकाबले होंगे। इंदौर में basketball, weight lifting, tennis, table table tennis, kabaddi, युवा फुटबॉल, पुरुषों की प्रतियोगिताएं होंगी। ऐतिहासिक नगर में ग्वालियर में आप देखिए चार अलग अलग खेल बैडमिंटन, हॉकी, जिम्नास्टिक और कलरी पाए पट पायटू के मुकाबले होंगे। महाकाल की उज्जैन की नगरी में योग और मलखम्ब के मुकाबले होंगे। और संस्कार राजधानी जो आपकी जबलपुर है, इसमें चार अलग खेलों, पारंपरिक खेल खो खो, तीरंदाजी, फिशिंग, साइकिलिंग, रोड के मुकाबले होंगे। मंडबाल मंडला में मणिपुर और पंजाब के मशहूर पारंपरिक खेल थांगता और गटका के आयोजन होंगे। बालाघाट में महिला युवा फुटबॉल और महेश्वर में खरगोन में सशक्त धारा में सलालम के मुकाबले होंगे। नई दिल्ली के आईजी स्टेडियम में साइकिलिंग की प्रतियोगिता होगी। और याद रहे, भोपाल के तात्या टोपे टीटी नगर स्टेडियम में बनाए गए खेलो इंडिया यूथ इंडिया मंच पर मध्य प्रदेश की, की सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और धार्मिक विरासतों को दिखाया गया है। और मंच को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिसमें महाकालेश्वर, उज्जैन, खजुराहो के मंदिर, सांची के बौद्ध स्तूप के साथ ही नर्मदा मैया की बहती हुई सजीव छवि को दिखाया गया है इसमें। और मध्य प्रदेश में पहली बार हो रहे इंडिया यूथ गेम्स के आयोजन को देखते हुए खेलो इंडिया की थीम हिंदुस्तान का दिल धड़का दो रखी गई है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा करते हुए कहा कि मध्य प्रदेश की जो खिलाड़ी पदक जीत कर आएंगे उन्हें अगले खेलों की तैयारी के लिए पाँच लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। और पिछले खेलो इंडिया गेम्स में मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने अड़तीस पदक जीते थे। कितने? अड़तीस मेडल जीते थे। और इस तरह से आप देखेंगे जनवरी 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उनका एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। अगली क्लास में हम लोग फरवरी 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उनके बारे में बात करेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई मेरे लिए सवाल है, सुझाव है तो आप लोग जरूर बता सकते हैं।